Hello and welcome to e-Duniya Knowledge channel. आज हम Mehul Choksi जो Dominica में अरेस्ट हुए हैं उनके बारे में पढ़ेंगे कि वो, अ, किस तरह से एक भगोड़ा होके कहाँ पे भागा था और फिर अभी जो है वो कहाँ पे पकड़ा गया है और क्या फ्यूचर में प्रॉस्पेक्ट हो सकता है कि क्या मोह-, Mehul Choksi को हम इंडिया ला सकते हैं या नहीं। तो पहले तो ये देखते हैं कि जो Dominica में पकड़ा गया है जो Mehul Choksi वो कहाँ पड़ता है। तो Dominica जो रिपब्लिक है वो यहाँ पे है, यानी कि जो कैरेबियन सी है उसके पास है Dominica रिपब्लिक। और पहले जो यही Mehul Choksi जो है वो एंटीगुआ में जाके सिटीजनशिप ले लिया था। तो 2018 में ये भाग गया था और एंटीगुआ में जाके इसने एंटीगुआ की सिटीजनशिप ले ली थी और बारबूडा वाले जगह पे इसका रेसिडेंट था। लेकिन ये कुछ, अ, महीनों से एंटीगुआ से भी, अ, भाग निकला था और अभी वो उसका जो शिप है वो Dominica के टेरिटरी में, यानी कि जो सी टेरिटरी है डोमिनी, Dominica के, वहाँ पाया गया है। और Dominica जो है वो, अ, वो भी एक पार्ट है एंटीगुआ का। और जो एंटीगुआ गवर्नमेंट है वो अभी कह रहा है कि अभी हम जो एक्स्ट्राडिशन है वो हम एक्सपेडाइट कर देंगे और Mehul Choksi को कहीं ना कहीं इंडिया लाने का प्रोबेबिलिटी हाई अब बन रहा है। तो एंटीगुआ पुलिस ऑलरेडी, अ, इसके पहले अप्रैल में एक मैसिव सर्च ऑपरेशन उसको ढूंढने के लिए निकाला था और उसी की वजह से वो भाग गया था। तो कहीं ना कहीं ये डिस्ट्रस्ट पैदा कर दिया एंटीगुआ गवर्नमेंट के लिए और ये इंडिया के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा कि अभी इंडिया जो अपना केस है काफ़ी स्ट्रांगली रख पाएगा कि कैसे Mehul Choksi को वापस इंडिया लाना है। Thank you. If you like the video please like, subscribe and share.